हाय, मेरा नाम Reena Singh है, मैं एक Occupational therapist हूँ। मुझे आपके साथ ना एक डिस्कस करना था, एक बच्चा जो मुझे मिलकर गया, दो बच्चे रादर यू नो, और उनके बारे में मुझे आपके साथ शेयर करना था कि जो मुझे उनके साथ डिस्कस करने से जो मुझे समझा और मैंने जो सीखा, ताकि जो मैंने सीखा और समझा वो भी आपको शायद हेल्प करे। तो ना हमेशा से आई एम श्योर आप सबको पता है कि डीप प्रेशर एक्टिविटी बहुत हेल्प करती है। जब हम डीप प्रेशर देते हैं, हम ऐसे यहाँ पर डीप प्रेशर दे रहे हैं, या हम थेरेपी बॉल से डीप प्रेशर दे रहे हैं, या हम लाइक्रा में ना एक्टिविटीज कराते हैं, क्योंकि लाइक्रा भी अच्छा डीप प्रेशर एक्टिविटी, मतलब अगर बच्चा उसमें लेटा है तो करा रहे हैं तो भी बहुत हेल्प होता है। तो ये चीज़ हमको पता है कि डीप प्रेशर देते हैं। ज़्यादातर पेरेंट्स जब मुझसे बात करते हैं तो मुझे कहते हैं कि डीप प्रेशर दिन में कितनी बार दूं, एक बार दूं, दो बार दूं, तीन बार दूं। तो वो ना एक प्रिस्क्रिप्टिव टाइप का थेरेपी है कि भाई इतनी बार कर लो, ठीक है ना, वो तो ज़रूरी है। लेकिन और जैसे होता है ना, मेरे को आयरन कम है या मेरा बी ट्वेल्व कम है तो सैटरडे संडे एक बार एक गोली खा लो, लेकिन वो मेरा प्रिस्क्रिप्टिव टाइप की थेरेपी है। एक होती है रिस्पॉन्सिव थेरेपी, जिसका मतलब है ना कि मुझे जब लग रहा है कि बच्चा बहुत परेशान हो रहा है, चिड़चिड़ कर रहा है, यू नो, बहुत हाइपर एक्टिव हो गया है, बहुत अराउजल लेवल फ्लक्चुएट हो रहा है, यू नो, तब तो ये व-, इस वक्त मैं बच्चे के साथ डीप प्रेशर एक्टिविटीज करती हूँ। मेरे पास एक बच्चा आया था मुझे मिलने के लिए और, अ, अ, झूले पे बैठा हो जाकर, यू नो, मैं यूजुअली चीजें ऐसे ही रख देती हूँ कि भाई जहाँ बैठना है जाओ, करो जो करना है करो, बिकॉज चाइल्ड डायरेक्टेड होती है ना एक्टिविटी, कि बच्चा डिसाइड करता है, जहाँ बच्चा जाएगा जो वो चूज करेगा उस हिसाब से मैं अपनी एक्टिविटी को मॉडिफाई करूंगी। तो मैं उस तरीके से काम करती हूँ। तो ये बच्चा गया और झूले पे बैठा और मस्त में झूल रहा है। फिर, अ, जब वो झूल रहा था तो झूलते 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 मैंने सोचा कि चलो अब मैं, मतलब पहले मैंने ना उसको थोड़ा टाइम दिया कि ये जरा कंफर्टेबल हो जाए, क्योंकि मेरे को पहली बार मिल रहा है, मेरी जगह पर पहली बार आया, तो मैंने उसको टाइम दिया। फिर मुझे लगा कि ये कंफर्टेबल हो गया, तब मैंने उसको ना पकड़ने की कोशिश की, उसके साथ कुछ एक्टिविटी करने की कोशिश की। हर बार जब मैं उसके पास पकड़ने जा रही थी वो यूं हो रहा था, हर बार। तो मुझे लगा कि फेस पे अनकंफर्टेबल है तो चलो शोल्डर पे पकड़ते, यहाँ गई तो भी ऐसे वापस, पैर पे पकड़ने गई तो भी ऐसे वापस, और किसी को भी वो अपने आप को इनफैक्ट इवन पेरेंट्स को छूने नहीं दे रहा था। तो जब भी बच्चा ऐसे टाइप का बिहेवियर करता है, जब तो मुझे समझ में आ रहा है कि भाई इसको टैक्टाइल सिस्टम पे बहुत ज्यादा काम करना है। मैंने इस बच्चे को बहुत सारे डीप प्रेशर एक्टिविटीज देने की कोशिश की, बहुत सारी।
बहुत सारा डीप प्रेशर, फिर मैं थेरेपी बॉल पे एक्टिविटी करा दूँ या मैं उसको अ, क्या कहते हैं लाइक्रा में डाल दूँ, यू नो मैंने बहुत सारा डीप प्रेशर कोशिश की, या मैं अपने हाथ से उसको डीप प्रेशर दे दूँ, या मैं यहाँ पर ऐसे डीप प्रेशर दे दूँ। तो जब मैंने उसके साथ ना ये पिछ मतलब जैसे ना ऐसे नहीं कि सिर्फ डीप प्रेशर करती रही, मैंने डीप प्रेशर एक्टिविटीज की, फिर मैंने वापस थोड़ा झूला कराया, फिर डीप प्रेशर किया, फिर झूला कराया, बार बार मैं चेक कर रही थी कि जब मैं इसके पास जा रही हूँ तो क्या ये कंफर्टेबल है, ये वापस उतना ही यू नो जैसे परेशान हो रहा है, मेरे पास मत आओ टाइप कर रहा है। जैसे जैसे एक्टिविटी चलती गई और जितना मैं उसको डीप प्रेशर देती गई, वो धीरे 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 सेटल होता रहा और मेरे टच के साथ वो कंफर्टेबल होने लगा। ठीक है, जैसे जैसे session खत्म होने को आया तो ये काफी हद तक बच्चा सेटल हो गया था। नॉट जस्ट दैट, अब ये बहुत इंपॉर्टेंट है जो मैं आपको बताने जा रही हूँ कि जब वो उस जोन में था, यू नो कि भाई मुझे मत पकड़ो, तो वो ऐसे एकदम फाइट फ्लाइट स्टेट में था ना, तो उस वक्त अगर मैं बच्चे को बोलूँगी मुझसे बात करो, ये बच्चा वर्बल था, बात कर सकता था, तो वो बात नहीं कर रहा था। वो सिर्फ तब बात कर रहा था जब उसको प्रॉम्प्ट किया जा रहा था। तो उसके पेरेंट्स मुझे कहे बोल रहे थे कि ये प्रॉम्प्ट करोगे तो ही बात करेगा, और मैंने कहा रुक जाओ थोड़ा सा, इसके साथ काम करते हैं। तो मैं क्यों ये कह रही हूँ, क्योंकि जब हम बच्चे के सेंसरी सिस्टम्स पे काम करते हैं और सेंसरी सिस्टम्स ऐसे एक ऑप्टिमम लेवल पर आते हैं, तो हमारा ध्यान फोकस भी एक ऑप्टिमम अराउजल पे आता है। ऑप्टिमम अराउजल मतलब एक बच्चा एक बैंड में आता है जहां पर वो सेटल्ड है, तो वो जोन में आता है। तब वो जब वो जोन में आने लगा, धीरे धीरे आने लगा, धीरे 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 धीरे, तो वो चिप्स खा रहा था। जब मैंने उसको चिप्स दिए तो पहले तो बोल ही नहीं रहा था, काफी टाइम लगाया, फिर धीरे धीरे खुद ही बोलने लगा चिप्स चिप्स चिप्स, यानी कि जो चाहिए वो खुद से मांगने लगा। फिर साथ में मेरे ना जैसे फिल इन द ब्लैंक्स करने लगा, गाने गाने लगा, पूरा नहीं बट थोड़ा बहुत बोलने लगा। मैं ये क्यों कह रही हूँ कि जितना टैक्टाइल सिस्टम को मैंने उसके सेटल किया, डीप प्रेशर दिया, जबरदस्ती नहीं किया। अगर वो मुझे नहीं अलाउ कर रहा था मैं पीछे हट रही थी, मैं उतना ही कर रही थी जितना वो अलाउ कर रहा है। ठीक है। दूसरा एक बच्चा मेरे पास आया था और ना इसका भी वही सेम था कि जब मैं, ये बच्चा तो एक डेढ़ साल तक सो नहीं रहा था, सोता ही नहीं था रादर। तो आ, मतलब ना सोता नहीं यानी कि बेसिक बायोलॉजिकल रिदम है ना अपने बॉडी के, sleep wake hunger thirst bowel bladder, ये बेसिक साइकिल्स हैं, तो ये तो रिदम में रहना चाहिए, तो उसका बायोलॉजी ही पूरा गड़बड़ है, रिदम ही पूरा गड़बड़ है। और जब मैंने इसके साथ काम करने की कोशिश की तो ये तो पूरा ऐसे जा रहा था, पूरा का पूरा। तो मैंने इसकी मम्मी से बात की, तो मैंने कहा आप क्या कर रहे हो? बोल रहे हम इनको टैक्टाइल एक्टिविटीज करा रहे हैं, लेकिन हम जब वो नहीं भी अलाउ करता है तो भी हम जबरदस्ती पकड़ के तेल से मालिश कर देते हैं या जो भी तरीके से डीप प्रेशर दे देते हैं। और इस पेरेंट को मैंने कहा कि जबरदस्ती करने से वो और बढ़ रहा था उसका, यू नो कि वो ना सो ही नहीं रहा है ना, तो पूरा ऐसे परेशान कि नींद में नींद भी नहीं आएगी भाई, क्योंकि वो फुल टाइम ऐसे बोलते हैं ना चौकन्ना स्टेट में कहीं आके मुझे कोई टच ना कर ले, मतलब इतना सिस्टम उसका सेंसिटिव था।
इस बच्चे के साथ भी हमने काम शुरू किया, यहाँ पे सिर्फ प्रेशर दिया, सिर्फ यहाँ पे डीप प्रेशर दिया और वो कंफर्टेबल था। फिर पैर पे किया तो वो कंफर्टेबल था। और ना ऐसे ही मेरा डेढ़ घंटा के करीब, डेढ़ दो घंटा, मैं एक बच्चे को ना दो घंटे के लिए देखती हूँ, तो मैं, क्योंकि मेरे को घाई में जल्दी जल्दी में नहीं करना होता, आराम से बच्चे के साथ फुल ऑन फोकस करके। तो जब मैंने उसके साथ पूरा session किया, जैसे जैसे मेरा खत्म होने लगा session, इसने मुझे सब कुछ अलाउ किया, टच करना। और ये जब आया था तो रो रहा था, चिल्ला रहा था, परेशान था, बाल खींच रहा था, बाल मेरे को नोच रहा था, ऐसे सब ना, जैसे कि बहुत कुछ हो रहा था। लेकिन जैसे जैसे मैं एक्टिविटी करती गई, ये सेटल और सेटल और सेटल होने लगा। जब इसका session खत्म हो गया, तब मैंने इसकी मम्मी को सिर्फ एक ही चीज़ कही कि आपको इसके साथ डीप प्रेशर एक्टिविटीज करनी तो है, लेकिन वो एक्टिविटीज तब करो जब ये अलाउ करे। जब बच्चे पे हम जबरदस्ती इनपुट इम्पोज करते कि नहीं करना ही पड़ेगा, इससे तुम कंफर्टेबल होगे, तो बहुत इतना फायदा नहीं होता, you know, मतलब जब बच्चा रेडी है तब हम देंगे तो वो ज्यादा कंफर्टेबली ले पाएगा। इसके पेरेंट्स घर गए उस दिन, मुझे यहाँ पर मिलने आए थे, और मुझे जब मिले तो अभी तक मतलब ये लोग किसी दूसरे सिटी से आए थे, तो ये लोग घर गए और जब घर गए, यानी कि उसी सिटी में जहाँ पर मैं हूँ, और वहां पर जब गए तो बच्चा उस रात को दस घंटे सोया। और ये वही बच्चा था जो पांच घंटे, चार घंटे, you know like हर उसमें उठ जाता था। फिर मुझे लगा चलो एक दिन की बात है ना, पेरेंट ने वो फॉलो अप करना जरूरी है कि जबरदस्ती मत इम्पोज करे। और ये बच्चा चार पांच महीने हो गया अभी सही से सो रहा है। जब बच्चा सही से सोएगा, कंफर्टेबल महसूस करेगा, उसकी टैक्टाइल सिस्टम काफी हद तक कंफर्टेबल रहेगी, तो ना स्लीप वेक, सोना जागना, हंगर थर्स्ट, भूख लगना, बावल ब्लैडर, टॉयलेट पॉटी, ये सब कुछ ना रिदम में आने लग जाता है। जब वो रिदम में आने लग जाता है तो फिर वो स्पीच वीच की डिफिकल्टीज जो है, मैं ये नहीं कह रही कि मैं स्पीच पे काम करती हूँ, नहीं, लेकिन जो नीचे का जो सिस्टम होता है जिस पे हमको वर्क करना है, जब मैं उस पे वर्क कर देती हूँ, और मेरा मेन तरीका, अगेन ये दो बच्चों की बात कर रही हूँ, मैं, डिपेंड करता है, हर बच्चा मुझे कुछ अलग ही सिखा कर जाता है, जो मैंने पिछले तेईस सालों से सीखा है कि भाई क्या करूँ क्या नहीं करूँ, तुम बताओ। बच्चे हमेशा कम्युनिकेट करते हैं, लेकिन अगर मैं बच्चे के सिग्नल्स को देखकर, बॉडी के साइंस को देखकर, उसके तरीके से एक्टिविटीज करूंगी तो बच्चे को बहुत फायदा होता है। एक और बच्चा था मेरे पास session में आया, उसकी मम्मी बोले उसको स-, झूला बहुत पसंद है, तो वो झूलता था, मस्त में झूलता था, और जितना वो झूल रहा था उतना वो हाइपर एक्टिव हो रहा था। तो मुझे समझ में आ रहा था कि ये झूला झूलने से तो इसको कुछ खास फर्क नहीं पड़ रहा है। तो उसको फिर से मैंने एक्टिविटीज वापस वही लाइक्रा डीप प्रेशर और वो सब कराई, फिर झूला, फिर लाइक्रा डीप प्रेशर, मतलब सैंडविच किया मैंने एक्टिविटीज। और जब मैंने ये सब कुछ किया तो ये बच्चा भी सेटल हो गया। ये बीच में बाल खींच रहा है, मेरे खींच रहा है, मेरे को नाखून से ऐसे पूरा ये कर रहा है, दरवाजा खुलने को बोल रहा है, मेरे को घर जाओ, लेकर जाओ वगैरह वगैरह। और जैसे जैसे एक्टिविटीज किए ये सेटल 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 और इतना सेटल हो गया कि फिर ये झूले पर बैठा और झूले पर भी जब मैं उसके साथ एक्टिविटीज कर रही थी तब मैं उसके साथ काउंटिंग कर रही थी, वो काउंट कर रहा था। जब मैं उसके साथ बोल रही थी फ्रूट्स के नाम बताओ, ये फ्रूट्स के नाम बता रहा था। मैं जब इसको बोल रही थी एनिमल्स के नाम बताओ, वो बता पा रहा था। मतलब ना वो इतना ज्यादा ऑप्टिमम अराउजल पे आ गया। तो मैं ये कहना चाह रही हूँ मेरे पूरे सेशन में ये कि इम्पोज नहीं करना इनपुट जबरदस्ती कि भाई हाँ भाई डीप प्रेशर देके होना ही है, करने दो उसको चिड़चिड़, मैं तो करूंगी। वो बहुत पेशेंटली, बहुत आराम से, you know like वो पूरा लाइक हंड्रेड परसेंट निकाल कर जब मैं बच्चे के साथ काम करूंगी, फिर चाहे मैं एक ही एक्टिविटी करूँ लेकिन सही से करूँ तो बहुत फायदा होता है। कौन सी एक्टिविटी किस तरीके से करनी है मैं अपने ना online courses में सिखाती हूँ। अ, मेरे काफ़ी सारे रिकॉर्डेड कोर्सेज भी हैं, तो आप वो देख सकते हो अगर आप चाहो तो। या मेरे बहुत सारे ट्रेनिंग भी है जो मैं सिखाती हूँ, तो अगर आप डिटेल में समझना चाहो तो आप उसमें देख सकते हो कि मैं कैसे सिखाती हूँ, इनफैक्ट कैसे करती हूँ काम, ये भी हम लोग अ, करते हैं डिस्कस। तो मकसद यही है कि आप जब अपने बच्चे के साथ काम करो, इम्पोज मत करो इनपुट। डीप प्रेशर बहुत ज़रूरी है। सिर्फ एक ऐसे प्रिस्क्रिप्शन थी कि मैंने दिन में दो बार दे दिया है, हाँ स्कूल जाने के पहले दे दिया है, वो तो ठीक है, लेकिन थेरेपी के दौरान ताकि मैं बच्चे को और सेटल और सेटल और सेटल, और उस सेटल्ड स्टेट में जब बच्चा फुल ऑन फोकस्ड है, अटेंटिव है, डिस्ट्रैक्ट नहीं हो रहा है, बोल पा रहा है, सोच पा रहा है, यही तो फाइनल आउटकम है ना अपना। तो वो बहुत पॉसिबल है। और अच्छा, और एक इम्पॉर्टेंट बात है, ज्यादातर मुझसे पेरेंट्स पूछते हैं कि अगर वो स्टेट आ भी गया है ना, तो वो कितनी देर रहेगा? अगर वो बच्चा ये सब कुछ कर रहा है कितनी देर रहेगा? पता है कैसे कि अगर मेरे मसल, ये देख रहे हो मेरा मसल, ये वाला ट्राइसेप्स वर्क लूज है, वर्क नहीं हुआ इतना, वर्क करूंगी उस पर मैं। तो मैंने आज जाकर एक रेजिस्टेंस बैंड खींचा और ये एक्सरसाइज की और उसको स्ट्रॉन्ग कर दिया। अगले दिन वो वैसे ही रहेगा नहीं, मुझे फिर से करना पड़ेगा, तीसरे दिन मुझे फिर से करना पड़ेगा, चौथे दिन मुझे फिर से करना पड़ेगा। करते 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 वो एक टाइम आएगा जब एक डेढ़ महीने में, दो महीने में, तीन महीने में जब मेरे ये मसल्स टोन्ड अप हो जाएंगे, और फिर मुझे मेंटेनेंस भी करना होगा ना, ताकि ये नहीं यूज करोगे तो चला जाएगा वो। तो मैं ये कहना चाह रही हूँ कि हाँ, शुरुआत में वो सेशन के दौरान आपके पास वो स्टेट आएगा जब बच्चा फोकस्ड है, ध्यान दे रहा है, अटेंटिव है, बोल पा रहा है, सोच पा रहा है, और फिर शायद सेशन के बाद एक आध घंटा रह पाएगा उस स्टेट में, फिर चला जाएगा। लेकिन अगले दिन आप फिर काम करोगे, तीसरे दिन आप फिर काम करोगे, और वो जो कंसिस्टेंसी से आप काम करोगे तो धीरे धीरे बच्चा फिर उस जोन में ज्यादा देर रह पाता है। काफी सारे पेरेंट्स हैं जिनके साथ मैं काम करती हूँ, कहते हैं कि शुरुआत में एक घंटा ही रह पाता था, फिर कुछ कहते हैं दो घंटा ही रह पाता है, फिर कहते हैं चार घंटा रह पाता है उस स्टेट में, और फिर वो स्टेट जो है वो बच्चे का डिफॉल्ट स्टेट बनने लग जाता है। तो आई होप जो मैंने आपके साथ शेयर किया या आपको हेल्प किया हो आपके बच्चे के साथ किस तरीके से काम करना है ये समझने के लिए। ठीक है, thank you. Before you go, I wanted to help you to help your child improve faster. Here are 4 things that you can do. 1, you can subscribe to my channel so that whatever tips, strategies, insights, whatever I share, they come to you as notifications into your inbox and you are updated on a weekly basis. 2, you can buy my book, Looking Beyond Labels, Becoming a Mindful Parent. It is available on Amazon. It's a guidebook. It will guide you on really, really, really how to help you to help your child better. 3, I've done a lot of master classes, which are all available as recordings on my website, khushi.net.in forward slash online hyphen events. You will be able to refer to a lot of courses related to sleep, toilet and potty training, sensory diet, oral motor challenges, emotional wellness, and so many of those. And then number 4 would be, we can meet and I can guide you. We can meet weekly. I meet parents weekly for some of my courses, which you can find on khushi.net.in forward slash events. And we can meet weekly. You get to ask me your questions. I share what to do, how to help, and it's all done in a group setup. It's an amazing deep dive trying to understand your child. And I'm, I'm sure it transforms your perspective. It transforms the way you work with your child. And these are the 4 things that I feel would really help you. Thank you.